श्री महालक्ष्मी नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको मकर संक्रांति से संबंधित जानकारी दे रहा हूँ। मकर संक्रांति पर आपको एक चीज़ खा लेनी है, इससे आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। मकर संक्रांति का दिन बहुत बड़ा दिन माना जाता है। इस दिन जो व्यक्ति भगवान की पूजा करते हैं, दान पुण्य करते हैं और साथ ही भगवान को भोग लगा करके एक चीज़ खा लेते हैं, उनके जीवन में कभी दुख नहीं आता। उनका जीवन खुशियों से भर जाता है। पूरे साल खुशियां रहती हैं और पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। मकर संक्रांति का जो दिन है, यह सबसे बड़ा दिन माना गया है। मकर संक्रांति के दिन भगवान सूर्यदेव की पूजा का विशेष महत्व है, क्योंकि सूर्यदेव शनि के घर में प्रवेश करते हैं। शनिदेव प्रसन्न होकर के अपने पिता का स्वागत करते हैं और इस दिन सभी राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहती हैं। अंतरिक्ष में ऐसा शुभ योग बनता है जिससे आप कोई भी उपाय करें, उसका कई गुना फल आपको प्राप्त होता है। सबसे पहले सुबह स्नान करें। स्नान करते समय स्नान के जल में थोड़े से तिल डाल करके आपको स्नान करना है। स्नान के बाद में सूर्य देव का अर्घ पूजन करें, सूर्य देव को अर्घ दें। एक लोटे में थोड़े से तिल डालें, उसमें शक्कर डालें, एक लाल पुष्प डालें, ओम सूर्याय नमः कह करके भगवान सूर्य देव को अर्घ दें। सूर्यदेव को अर्घ देते समय आप निवेदन करें और जल की धारा में होकर के सूर्यदेव के दर्शन करें। ऐसा करने से सूर्यदेव प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं। दोस्तों, इस दिन सूर्यदेव की पूजा तिलों से करनी चाहिए। ऐसा करने से सूर्यदेव प्रसन्न होकर के शरीर को निरोगता का आशीर्वाद देते हैं और पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद देते हैं। उसके बाद में जब सूर्यदेव की पूजा कर लें, फिर पितरों का पूजन करें। पितरों के नाम से जल अर्पण करें। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके पितरों को जल दें और सात परिक्रमा करके आएं। उसके बाद भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए। एक लोटे में गाय का दूध डाल करके और उसमें तिल डाल करके, गुड़ डाल करके, साथ ही शहद डाल करके भगवान सूर्यदेव का अभिषेक करें। ओम सूर्याय नमः, भास्कराय नमः, आदित्य नमः आदि मंत्रों का जाप करते हुए जब सूर्यदेव का पूजन कर रहे हों तो उस समय एक दीपक भी वहां पर जला दें। जब भगवान शिव जी का अभिषेक कर रहे हों तो भगवान शिव के सामने भी आपको दीपक जलाना है। ऐसा करने से भगवान शिव सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। उसके बाद भगवान कृष्ण के सामने आपको दीपक जला करके दो केले के फल रखने हैं और साथ ही भगवान के सामने आपको तिल के लड्डू भी रखने हैं। भगवान के सामने तिल के लड्डू रख करके साथ ही भगवान के सामने मक्खन मिश्री और तुलसी पत्र रखना चाहिए। फिर भगवान के मंत्रों का जाप करें। फिर वह है मोदक और केले का फल आप प्रसाद के रूप में खाएं। साथ ही इस दिन भगवान गणेश जी का भी तिल के मोदकों से भोग लगा करके वह खाने चाहिए। भगवान विष्णु, भगवान गणेश जी का आशीर्वाद प्राप्त होगा। इससे आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।